Hello guys what's up and welcome to my another video. आज के वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो को मैं इसीलिए बना रहा हूँ ना, इसके रिगार्डिंग मैं दो वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ इस टॉपिक के ऊपर, और फिर भी यहाँ पे बहुत बंदे ने गलती किया था जो कल स्ट्रीम पे आके बोले थे, और मेरे को ख़राब लगता है जब मेरा कोई सब्सक्राइबर जो मेरे को सब्सक्राइब करके मतलब रखा है इवन उसको मतलब ये चीज़ यहाँ पे मैंने जब वीडियो अपलोड भी किया था शायद कहीं ना कहीं उससे मिस्टेक हो गया होगा कि उसने उस वीडियो में शायद देखा नहीं था वो वाले पार्ट को, तो उसके वजह से क्या हुआ कि उसने उस कार्ड को, वो सारे कार्ड को ऐसे यूज किया है कि बाद में वो रिग्रेट कर रहा है कि भाई मैंने क्यों कर दिया ऐसे। तो आज के वीडियो में मैं क्लियरली बताने वाला हूँ, आगे से कोई भी प्लेयर्स ये चीज़ करने से पहले दोबारा सोच लेना। और क्या बोल सकते हो, जो यहाँ पे मेनली जो दोनों टॉपिक है, सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे यूनिवर्सल रैंक प्लेयर के ऊपर। सेकंड चीज़ होने वाला है हम लोग इन फॉर्म फोकस के जो प्लेयर्स है वो लोग कैसे अपग्रेड होगा, यूसीएल इवेंट में प्लेयर्स अपग्रेड होने वाला था, मैंने आप लोगों को बताया था। दोनों चीज़ें यहाँ पे क्लियरली बात करेंगे, हर एक चीज़ यहाँ पे क्लियर करेंगे। कोई भी डाउट रहेगा फिर भी स्ट्रीम पे आके पूछ लेना। I think इस वीडियो के बाद पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगा, बट फिर भी कोई चीज़ है तो स्ट्रीम पे आके पूछ लेना, दोबारा यहाँ पे कॉन्फर्म करके मैं बता दूंगा। यहाँ पे देख सकते हो, सबसे पहले लेकर चलता हूँ आप लोगों को क्लब के अंदर। यहाँ पे क्लब के अंदर मैं लेके जाऊंगा एक्सचेंज वाले सेक्शन यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलता है। एक्सचेंज में जाने के बाद यहाँ पे यूनिवर्सल रैंक प्लेयर जब भी यहाँ पे आओगे, लास्ट टैब जो दिख रहा है आप लोगों को यहाँ पे यूनिवर्सल रैंक प्लेयर, इसके अंदर देखो यहाँ पे डूडेक अवेलेबल है 81 ओवीआर का, सीडीएम यहाँ पे अवेलेबल है मैस्केरानो जो है 91 ओवीआर का। दोनों में से दोनों के स्पेशलिटी बता रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पे डूडेक जो काम करता है 80 टू 89 कोई भी बेस प्लेयर जो अगर कोई भी प्लेयर के बेस ओवीआर 80 टू 89 के अंदर होता है, मतलब 89 तक होता है, तो उस प्लेयर को आप डूडेक से यहाँ पे रैंक अप करा सकते हो। और अगर वो कोई प्लेयर यहाँ पे 90 एंड एबव यहाँ पे होता है उसके बेस ओवीआर, तो उस प्लेयर को अगर अपग्रेड करना चाहते हो, रैंक अप करना चाहते हो, तो आपको मैस्केरानो लाएंगे। भले वो पायोनियर प्लेयर हो, कोई भी प्लेयर हो, हर जगह पे ये चीज़ काम करेंगे। और मेनली पायोनियर के ऊपर फोकस करके ये सारी चीज़ें बना गया है जो यहाँ पे पता लग रहा है आराम से। तो आप मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे सीधा यहाँ पे ले लेके चलता हूँ आप लोगों को इसके जो मेरा टीम के अंदर, टीम के अंदर देखो सबसे पहले रोनाल्डो को मैं यहाँ पे ट्राई कराता हूँ, मतलब रोनाल्डो को काम कर रहा है कि नहीं डूडेक। देखो सिंपल सी बात है, रोनाल्डो 90 प्लस मतलब 90 इक्वल 90 और 90 अबव है, तो रोनाल्डो के लिए वो काम नहीं करेंगे, डूडेक का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है यहाँ पे रैंक अप के लिए, अदरवाइज रोनाल्डो का एक, एक रैंक अप यहाँ पे हो जाता। लेकिन भिनी मेरा नॉर्मली डिफॉल्ट यहाँ पे जो इसका जो ओवीआर है वो था 88, तो भिनी को अगर मैं करने जाऊंगा यहाँ पे रैंक अप तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे, क्योंकि इसका बेसिक ओवीआर जो है वो 80 टू 89 था, भले ही मैं उसको अपग्रेड किया इतना दूर तक बट वही है। बट यहाँ पे देखो रेमी रेस 90 दिख रहा है, आप लोग सोचेंगे ये तो 90 हो गया, अब 90 वाले प्लेयर को बोल रहा हूँ, नहीं, इसके बेस ओवीआर 89 था, रेमी रेस का बेस ओवीआर 90 नहीं है, इसका बेस ओवीआर 89 है, तो इसके ऊपर जो है यहाँ पे डूडेक काम करेंगे। ये जो मेन चीज़ है मैंने कल ऑन स्ट्रीम भी करके दिखाया था, एंड सालिबा वालिबा ये सब के ऊपर तो काम करेंगे ही करेंगे। आप लोग जब भी रैंक अप करोगे तो ये ऑप्शन देखने को मिलेंगे। बट अगर रोनाल्डो को करना है तो उस टाइम पे आपको मैच कराना चाहिए, क्योंकि 90 और एबव प्लेयर्स के लिए यहाँ पे मैच कराना का कार्ड यहाँ पे दिया गया है एक्सचेंज में। और भी बहुत सारे कार्ड्स आने वाले हैं, धीरे धीरे यही ऐसे ही चलेंगे। और बहुत बढ़िया चीज़ लगा, कुछ यूनिक चीज़ें यहाँ पे किया है ये ऑफिशियल ने, तो जो भी है बहुत खतरनाक चीज़ किया, मेरे को अच्छा ही लगा है। आप लोगों को कैसा लगा बताना ये सिस्टम। और उसके साथ साथ हम लोग चलते हैं यहाँ पे सेकंड जो इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर, जो है यहाँ पे बोल सकते हो कि ऑन फॉर्म फोकस करके ऐसे कुछ यहाँ पे चीज़ यहाँ पे दिया गया है, जिसको मैं पहले यहाँ पे फ़ोन में दिखाया तो फिर ऑफिशियल की तरफ से जो पोस्ट आया है आज वो भी मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले तो यूसीएल के अंदर यहाँ पे लेके चलूँगा आप लोगों को। यूसीएल चैंपियंस लीग जो भी यहाँ पे इवेंट आ रखा है, इन फॉर्म फोकस में यहाँ पे एक चीज़ देखो, यहाँ पे क्या लिखा गया है, ये लोगों ने क्या लिख के रखा है, OVR plus one when the team wins two out of the last three rounds, means यहाँ पे ऑफ ग्रुप स्टेज, मतलब ग्रुप स्टेज में और तीन जो यहाँ पे मैचेस बाकी है, जो भी टीम्स यहाँ पे दो मैच जीत जाएंगे तीन में से, वो सारे टीम्स के जो प्लेयर है जो यहाँ पे गेम में लिस्टेड है, वो सारे टीम्स के प्लेयर उन लोगों के एक ओवीआर यहाँ पे अपग्रेड होने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अच्छे से सुन लो। जो भी टीम्स तीन में से दो मैच जीतेंगे, रिमेनिंग जो मैचेस है तीन मैच में से, मतलब यहाँ पे जो भी ग्रुप स्टेज जो भी टीम के कोई भी मैचेस बाकी है, वो अगर यहाँ पे दो मैच जीत जाता है, उसमें भले ही दो बाकी है भले ही तीन बाकी है, दो अगर जीत जाता है तो उसमें उन लोगों के ओवीआर जो है यहाँ पे अपग्रेड होने वाला है एक तक, ठीक है, एक ओवीआर अपग्रेड हो जाएंगे। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ एक ओवीआर अपग्रेड होने से पहले डुडेक को काम कर लो। अगर सोचो कि रियल मैड्रिड जीतेगा तो रियल मैड्रिड को आप बाद में नहीं कर पाओगे, क्योंकि रूडिगर का उस टाइम पे 90 ओवीआर हो जाएंगे उसके, उसका वो एक गेम के तरफ से ऑफिशियली हो रहा है उसके अपग्रेड, वो आप नहीं कर रहे हो उस टाइम पे रूडिगर के ऊपर, लेकिन फिर मास्केरानो को लेकर आना पड़ेगा। तो अगर रूडिगर को करना है लास्ट दिन का मैच जरूर यहाँ पे देखना, मतलब स्टेट टीम जैसे बोलते हैं ना वैसा वाला देखना पड़ेगा। और अगर किसी को रूडिगर मिल, मिला है तो डुडेक की कार्ड यहाँ पे बचा के रखो एंड दो आप ओवीआर बूस्ट कर सकते हो उस टाइम पे। बाकी यहाँ पे आप लोगों को मैं एक चीज़ दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है यहाँ पे जो पर्सनल एक एक जो प्लेयर यहाँ पे रियूस है, फिर यहाँ पे आलमीरन है, दोनों के यहाँ पे चीज़ एक चीज़ दिया गया है कि लाइव ओवीआर बूस्ट कंडीशन क्या है, plus one OVR when scoring a goal और गेटिंग एन असिस्ट। अगर एक गोल स्कोर करते हैं या फिर एक असिस्ट मिलता है तो उस टाइम पे इन लोगों के एक करके ओवीआर बढ़ेगा। अगले जो यहाँ पे <coughs> जितने भी ग्रुप स्टेज में मैच बाकी है उसके साथ साथ मैक्स ओवीआर टू, मतलब अगर दो गोल करेगा तो दो तक मैक्स जाएंगे, तीन भी करेगा तो तीन काउंट नहीं होंगे, बट दो यहाँ पे मैक्स हो सकता है। तो टोटल ओवीआर कितना बढ़ रहा है, एक अगर इन लोगों की टीम जीतता है तीन में से दो मैच तो एक बढ़ रहा है ऑटोमेटिकली। बाकी यहाँ पे सोचो कि ये लोग अगर इंडिविजुअली ये परफॉर्म कर रहे हैं तो दो बढ़ रहे हैं, टोटल तीन ओवीआर बढ़ सकता है। अब मैं आप लोगों को ऑफिशियल पोस्ट में लेके चलता हूँ एंड देखो वहाँ पे क्या क्या ये लोगों ने बोल के रखा है। सबसे पहले हाँ चलो यहाँ पे आ चुका हूँ। आप देखो इन लोगों ने यहाँ पे लिख दिया है, आप लोग क्लियरली दिख रहा होगा OVR upgrades are at stake in the UCL group stage. उसके बाद यह plus one OVR for any UCL player if their teams wins, यहाँ पे देख सकते हो their team wins two matches from match day four to six. यहाँ पे जो जो मैच बाकी है उन लोगों के डेट के हिसाब से यहाँ पे <laughs> बताया गया है, तो उस हिसाब से यहाँ पे जो मतलब मैच में उन लोगों को जीतना पड़ेगा। तबीयत इतना वो हो रखा है, बट फिर भी यहाँ पे देखो up to plus two OVR for players from inform focus chapter for specific requirements, मतलब अगर प्लस टू होना है तो इनफॉर्म फोकस चैप्टर में स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट क्या है, मैंने अभी अभी आप लोगों को गेम के अंदर दिखाया है कि वो प्लेयर अगर असिस्ट करते हैं, वो प्लेयर ऐसे करते हैं, अलग अलग कंडीशन है अलग अलग प्लेयर्स के लिए। सेट यहाँ पे बना चुका है। अगर लाइव स्ट्रीम भी इसका कुछ जानकारी चाहिए फिर भी मैं बता दूंगा, एक बार फिर भी आप लोगों को मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो मैक्स तीन तक हो सकता है, बट सब प्लेयर मैक्स तीन तक होंगे नहीं, जो जो प्लेयर्स यहाँ पे जीतेंगे, जो जो जिनके टीम जीतेंगे तीन में से दो, उन लोगों के एक बढ़ ही रहा है, और अगर इंडिविजुअली परफॉर्मेंस में कर देता है तो उसमें दो बढ़ेगा, तभी तीन बढ़ेगा, ऐसा नहीं कि सबका तीन बढ़ने वाला है। अब मैं चलता हूँ एक बार फिर से गेम की स्क्रीन में।
और गाइस खांसी वगैरह हो रहा है उसके लिए बहुत बहुत सॉरी। देखो मैं आप लोगों को स्ट्रीम में भी पता है क्या चीज़ हो रहा है, तो इसीलिए मतलब वो खांसी रुक नहीं रहा है, पता नहीं क्या सीन हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हो अनट्रेडेबल। उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा गया है कि रुइस का, रुइस का अगर यहाँ पे बात किया जाए तो लाइव ओवीआर बूस्ट कंडीशन यहाँ पे प्लस वन ओवीआर जब यहाँ पे स्कोर गोल कर मतलब गोल यहाँ पे स्कोर करेगा उसके बाद यहाँ पे जो है अगर असिस्ट भी करेगा तब भी चलेगा, दोनों में से कोई एक, बट हर एक गोल या फिर हर एक असिस्ट के लिए एक करके ओवीआर उसका बढ़ने वाला है। लेकिन यहाँ पे कंडीशन देखो थोड़ा अलग है, स्कोरिंग अ गोल और गेटिंग एन असिस्ट। अच्छा इसके लिए भी सेम दिया है। और यहाँ पे देखो वन ओवीआर वन when यहाँ पे देख सकते हो कीपिंग अ क्लीन शीट, क्योंकि ये लोग आर भी है, राइट बैक है, तो ये लोग तो गोल नहीं करेंगे, इन लोगों को मतलब उस हिसाब से रखा गया है कि ये लोग या फिर क्लीन शीट रखेंगे और यहाँ पे गेटिंग एन एसिस्ट, तो उस टाइम पे इन लोगों का जो है ओवीआर एक करके बढ़ सकता है और मैक्सिमम दो ही बढ़ सकता है। तो यही सारी चीज़ था गाइस। <coughs> यहाँ पे देख सकते हो जो सलीबा है वो भी इसमें बैठा मतलब है इसमें one OVR winning a match और keeping a clean sheet, same चीज़ है। अगर यहाँ पे मैच जीतता है सालिबा के लिए बहुत ज़्यादा चांस है कि सालिबा यहाँ पे निकाल दे भाई, क्योंकि अगर आर्सेनल जीत जाता है तो यहाँ पे सीन देख सकते हो कि उसमें भी एक मतलब अगर जीत जाता है लेकिन कीपिंग क्लीन शीट रखना पड़ेगा, विदाउट कॉन्सीडिंग एनी गोल यहाँ पे खेलना पड़ेगा। तो देखते हैं कितना टफ होने वाला, अगर हो जाए तो फिर सालिबा तो मेरा टीम में है ही, कोई प्रॉब्लम है नहीं। बाकी यही था गाइस इस वीडियो में दोनों इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आई थिंक और कोई डाउट रहना नहीं चाहिए। एक बार नहीं समझ में आता है प्लीज़ वीडियो को दोबारा देखो, जहाँ पे जहाँ पे मैंने खास दिया हो थोड़ा सा शायद मैं फिर भी आप बताने का जितना हो सके कोशिश किया हो, कुछ भी अगर गलती हुआ होगा तो सॉरी उसके लिए, बट जो चीज़ें मैंने बोला है जेन्युइन चीज़ बोला है और इसको छोड़ के और कुछ चीज़ें वैसे है नहीं, बाकी आप लोग सारे समझ सकते हो। एंड चलो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में और कुछ नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड जय हिंद।